हेलो दोस्तों, मैं हूँ दीपाली और मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम mini cake कैसे बनाते हुए देखने वाले एकदम छोटे छोटे क्यूट से और बहुत ही टेस्टी ऐसे सूजी के हम छोटे छोटे केक बनाने वाले हैं। तो आइए क्या क्या उसको Ingredients लगते हैं वो देखते हैं हम। तो एक कप मैंने यहाँ पे सूजी ली है, एकदम मीडियम है, ज़्यादा फाइन नहीं है और मोटी भी नहीं है। तो एक कप मेरा टू हंड्रेड एम एल का ये कप है, वन फोर्थ cup maida और तीन टेबलस्पून custard powder ली है। अगर आपको ये केक चॉकलेट फ्लेवर के बनाने हैं तो तीन टेबलस्पून आप यहाँ पे custard powder की जगह पे कोको पाउडर यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने तीन टेबलस्पून डाल दिए। इनको अच्छे से मिक्स करना है। और ये जो custard powder मैंने यूज़ की है वो वनीला फ्लेवर की है। तो थोड़ा मिक्स कर लेती हूँ मैं। अब ये हमारे ड्राई Ingredients मिक्स हो गए हैं, इसको थोड़ा साइड में रखेंगे हम। अब एक दूसरा बर्तन लेंगे और बाकी की चीज़ें वन बाय वन हम उसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पे आधा कप दही लिया है, हल्का सा खट्टा दही है। और इसमें टू थर्ड कप हमें शुगर डालनी है, मतलब वन थर्ड कप जो होता है वो दो बार। थोड़ा मिक्स कर लेते। इसमें आधा कप दूध, रूम टेम्परेचर का दूध है और उबाल के ठंडा किया हुआ मेरा ये दूध है। अब ये शक्कर पूरा डिज़ोल्व होने तक हम इसको चलाएंगे। अगर आप पाउडर पाउडर शुगर यूज़ कर रहे हैं तो इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब ये सब मिक्स हो गया है। इसमें one fourth cup oil, without flavour वाला कुकिंग oil डाला है मैंने। और इसी के साथ जो ड्राई Ingredients हमने मिक्स करके रखे थे वो एकदम बैचेस पे डालेंगे हम, एक साथ नहीं डालेंगे। तो मिक्स कर लेते एक बार। दही हमारा ज़्यादा गाढ़ा नहीं था, ऐसा मीडियम थिक था। तो अगर आपका दही गाढ़ा है तो थोड़ा सा आपको दूध ऐड करना पड़ सकता है, और अगर आपका दही बहुत ही पतला है तो नहीं ज़रूरत पड़ेगी इतनी।
तो एक बैच होके अभी दूसरी बैच में मैंने थोड़ा सा ये ड्राई मिक्सचर हमारा डाल दिया है। मिक्स हो गया है अच्छे से ही। थोड़ा सा येलोइश कलर आ गया है, जो कि custard powder की वजह से आया है। और वो जो येलोइश कलर है, उसकी वजह से ये केक हमारे और ज़्यादा सुंदर दिखते हैं। अभी बचा हुआ सारा मैंने ये सूजी और maida डाल दिया है। मिक्स कर लेते हैं। और सूजी को फूलने के लिए हमें कम से कम पंद्रह मिनट तो लगेंगे। तो थोड़ा सा पतला तो दिख रहा है, बट ये सूजी जब ये सब मॉइस्चर जो है एब्जॉर्ब कर लेगी दूध का और दही का, तब ये गाढ़ा बनेगा बैटर। इसको ढक के साइड में रखते हैं रेस्ट करने के लिए। तब तक हम appe पैन को oil लगा के रख सकते हैं, बट उसको ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो ये देखिए, अभी पंद्रह मिनट के बाद मैंने खोला है तो काफ़ी गाढ़ा हो गया है। तो इसमें एक छोटा चम्मच हमें दूध डालने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो पहले हम इसमें वनीला एसेंस डाल सक, डाल देते हैं। तो थोड़ा ही डाला है मैंने, छोटी चम्मच का भी आधा चम्मच मैंने वनीला एसेंस डाला है, क्योंकि custard powder vanilla essence vanilla flavour की ही है, तो ज़्यादा फ्लेवर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं कितना कम दूध डाला है मैंने। और बैटर की कंसिस्टेंसी देखिए, रेगुलर केक से थोड़ा गाढ़ा रखना है हमें इसको। एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें एकदम छोटी सी चुटकी हम नमक डालेंगे। नमक डाल के एक बार मिक्स कर लेते हैं। हम, हमें इतना ही थिक बैटर चाहिए। अगर आपका ज़्यादा थिक है थोड़ा सा दूध ऐड करिए। अभी appe पैन को oil से ग्रीस कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा oil लगाने की ज़रूरत नहीं है, हल्का हल्का oil लगाना है, क्योंकि केक के बैटर में भी हमने oil का यूज़ किया है, तो ये मोस्टली चिपकेंगे नहीं। तो ये ग्रीस करके रेडी हो गया है मेरा पैन। अब सबसे एंड में हमें one fourth cup baking powder इसमें डालनी है और one eighth cup baking soda. ये जो मेरा टेबल स्पून का है, ये बड़ा चम्मच है, उसमें आपने देखा होगा आधे से भी कम, मतलब वन फोर्थ के पास में मैंने इसमें baking powder डाली है। और दोनों को डाल के अच्छे से मिक्स करना है। वो बैटर में अच्छे से मिक्स होना ज़रूरी है, नहीं तो एक साइड में कहीं पे रहेंगे तो केक में थोड़ा सा वो बीच में कलर अलग सा आएगा। अच्छे से फेंट के मैंने इसको मिक्स कर लिया है।
अब ये हम एक एक चम्मच बैटर हम ये appe के ये जो रखाने हैं उसमें डालेंगे। ज़्यादा भर के डालने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा केक को फूलने को जगह रखनी है हमें। आप भर के भी डाल सकते हैं, अगर आपका जो ऊपर का ढक्कन है तो वो थोड़ा हाइट वाला हो, क्योंकि केक हमारा फूल के ऊपर आएगा। अगर ऊपर का ढक्कन ज़्यादा हाइट वाला नहीं है तो आप थोड़ा कम ही बैटर भरें ताकि ऊपर केक का बैटर फूल के चिपक जाएगा। इसलिए अभी सारा मैंने बैटर डाल दिया है। अब ऊपर से मैंने मिक्स कलर वाली tuti fruiti उसमें डाल रही हूँ। उसमें उससे हमारे केक की दिखने में भी अच्छे लगेंगे और खाते समय भी ये थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाएंगे केक का। अब इसको केक ये appe पैन को हमें गैस पे चढ़ाना है और गैस की फ्लेम एकदम लो रखनी है। और हर एक कोने को मैंने तीन कोने से पकड़ के रखे हैं, एक, दो और तीन। और हर एक कोने में मैं दो दो मिनट की हीट देने वाली हूँ। अगर सेंटर में रखते हैं ना तो क्या होगा, सेंटर के ही जो तीन केक है वो वो पकेंगे, बाजू के नहीं। तो इसे तीन पोर्शन में डिवाइड करेंगे तो सेंटर में तो हीट लगने वाली ही है, बट जो साइड के हैं केक वो भी अच्छे से पक जाएंगे, इसलिए मैं ऐसा कर रही हूँ। सो दो सौ ती, दो से तीन मिनट तक हमें हर एक कोने में इसको थोड़ा हीट देनी है। तो टोटल आठ नौ मिनट में ये केक पक के रेडी हो जाते हैं। तो ये मैंने चेक भी किया है छुरी से, अच्छे से पक गए और इजीली निकल जाते हैं। आप देख सकते हैं काफ़ी फूल के ऊपर आ गया है। इसका टेक्सचर भी अंदर से बहुत अच्छा है, टेस्ट तो एकदम मतलब एक खाने के बाद आप रुकेंगे नहीं, अपने आप दूसरा ये छोटा सा जो केक है, mini cake उठाने को आपका हाथ आगे बढ़ेगा ज़रूर, इतनी मैं गारंटी देती हूँ। अभी नेक्स्ट जो बैच हम डालेंगे उसके लिए मैंने पैन ठंडा नहीं किया है, अभी उसी में थोड़ा सा ऑयल ग्रीसिंग करके नेक्स्ट बैच मैंने उसमें डाल दिया है। अभी एंड में थोड़ा tuti fruiti लगा के इसको लुक बढ़ा रहे हैं उसका। अब इसको भी सेम मेथड से हमें बेक करना है। थोड़ा तीन कोने मैंने पकड़ के ऐसे थोड़ा थोड़ा बेक किया है। मैं तब तक आपको अंदर का टेक्सचर दिखाती हूँ केक का। बहुत ही जालीदार बना है, अच्छे से बेक हो गए हैं। पीछे से भी कलर एकदम ब्राउन सा एकदम मस्त आ गया है।
तो ये तब तक हमारे अभी ये सेकंड बैच के केक भी हो चुके हैं। तो ये थोड़े से बड़े हैं क्योंकि बचा हुआ बैटर मैंने थोड़ा सा इसमें एडजस्ट करके सारे डाल दिया इसमें। तो ये भी अच्छे से पक चुके हैं, मैंने छुरी से चेक किया। और आप देख सकते हैं हर एक केक का नीचे का जो कलर है सेम है। अगर मैं एक ही सेंटर में रखती तो बीच वाले केक ज़्यादा जल जाते हैं और बाजू वाले कच्चे रह जाते। तो ये थोड़ा बड़ा लग रहा है, इसको चेक करती हूँ। नहीं, ये भी पक चुका है।
थोड़ा सा बैटर इसका बचा हुआ था, उसका छोटा सा मैंने pan cake बनाया, वो भी बहुत टेस्टी बना। अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर।